तो आखिरकार एक बार फिर से गाय ने अपना घजब का प्रताब दिखाया है और जब गाय ने अपनी ताकत दिखाई है तो मोधी जी और उनकी सरकार बिलकुल हिलने लगे क्योंकि इस बार सुनने में आया है कि पाचवी बार वंदे भारा ट्रेन को गाय ने टक्कर मारी है और जब टक्कर मारा तो बिचारी भारी भरकरं ट्रेन पट्रियों पर कराहती हुई नजर आई लंबे समय तक ट्रेन को रोका गया उसकी नाग को ठीट हट किया गया चलने लाइक उसको बनाया गया उसके बाद ट्रेन अपने गंतवे को रवाना हो गई लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि खिर गाय ने ऐसा कौन सा टॉनिक पिया था जो ट्रेन से जादा मजबूत हो गई चहें दोस्तों मैं हूँ शम्स तब्रेस और आप देख रहे हैं टाइमस मेल वंदे भारत को पाचवी दफा एक गाय ने टक्कर मारी है या फिर ये कह लें कि पठ्रियों पर घूमने वाले मवेशी ने वंदे भारत को टक्कर मारी इससे पहले चार बार और ऐसे वाक्यात हो चुके हैं उसी गुजरात में जहां पर मोदी जी इस वक्त चुनाव का प्रचार कर रहे हैं और ये ट्रेन मोदी जी की ही देन है जिसको आज गाय भायस बायल देखते ही अपना सिंग दिखाने लगते हैं के बाद ट्रेन का क्या हालत होता है वो वंदे भारत एक्स्प्रेस का थोबड़ा देखने के बाद आपको पता चल जाएगा इस तस्वीर में देखिए इस तस्वीर में कमजोर होती ही सिर्फ अर्थववस्था की जलक नजर नहीं आ रही है इस तस्वीर में ये भी नजर आ रहा है कि कैसे आजादी के 70-75 साल के बाद आज गाई इतनी मजबूत हो गई है कि वो ट्रेन को टकर देने लगी है और ट्रेन को अपने सिंग से मार मार कर घायल करने की ताकत आज के गाई भायंस बैलों में हो चुकी है इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि गाई के टकर से भ जुन के जुन्द गाई भायंस चाहे कोई भी जानवर ट्रेन के सामने आते ही उनकी मौत हो जाया करती थी वह मर जाया करते थे ट्रेन की जोर्दा टकber के बाद लेकिन पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि मोदी जी के राजवे ही और मोदी जी के राज्य में इस तरह क घटनाएं हो रही हैं खासतर गुजरात को गुजरात में मोदी जी चुनाव प्रचार कर रहे हैं और गाये उनके विकास की पैमाईश कर रही है केंदर से लेकर राज तक उनके कितनी मजबूत सरकार चलाई जा रही है उस ट्रेन की मजबूती के नापने के साथ ही लोग के सामने पेश हो जा रहा है आखिर कैसे घटी ये घटना और कब-कब इस तरह के वाकियात घटे हैं जरा एक बार नजर डालते हैं तकी पता चल सके कि मोधी जी के राज में अखिर गाय ने ऐसा कौन सा टाउनिक पिया है अखिर गाय ने ऐसा कौन सा पदार्थ खाया है कि उसकी मजबूती ट्रेन से जाधा हो गई काश वो मजबूती निर्मला सीता रमन को मिल जाती ताकि वो देश की अर्थववस्था को जाधा मजबूत कर सकें और डालर को कमजोर कर सकें रुपया को जान दे सकें और रुपया के साथ साथ आप ट्रेन वाली घटनाओं को ज़रा देख लिजिए वंदे भारत एक्सप्रेस जो है बीते गुरुवारत को जो है गांधी नगर से मुंबई जा रही थी तभी गुजरात की वलसाड में गाए ने टक्कर मार दी इस बार टक्कर के कारण ट्रेन का जो अगला हिस्सा जिसे नोस कहते हैं वो बिलकुल हिल गया बिलकुल टूट गया और ये घटनाय कई बार देखने को मिली है कि जब गाए बारेस बैल किसी भी जानवर से वंदे भारत के टक्कर हुई है तो उसका आगे का नाक जो है सबसे पहले टूट गया है लेकिन नाक टूटने का सिलसला क्या सिर्फ रेलवे की है ये नाक तो रेलवे की टूटी ही टूटी है साथ में बैठे हुए केंदर में बड़े बड़े नेता बड़े बड़े मंत्री और बड़े बड़े संत्री भी गाहे के टक्कर से उनकी नाक को सहलाते हुए नजर आ अब देखिए कि ये मातर एक डेड़ महीने के भीतर ये पाँचवी घटना है इससे पहले वलसाट जिले के ही अतुल में वंदे भारत एक्सप्रेस जो है उदुर घटना का शिकार हो गई थी और उस वक्त भी एक जानवर नहीं उसे टक्कर मारा था हलाकि हाथसे के बाद ट्रेन को जो है 15-20 मिनट तक खड़ा रखा गया इससे पहले 8 नवंबर को जो है गुजरात के आनंद में वंदे भारत ट्रेन की जो है चपेट में आने के वज़े से एक महीला की मौत भी हो गई थी लेकिन 29 अक्टूबर को गांधी नगर से मुंबई जा रही वंदे भारत एक्सप्रिस वलसाट के अतुल में दुरखटना गरस्त हो गई ट्रेन के सामने अचानक बैल के आ जाने से उसका अगला हिस्सा छती गरस्त हो गया यह मैं मीडिया रिपोर्ट के हवाले से बता रहा हूँ हाला कि इस दवरान किसी भी यात्री को कोई चोट नहीं आए थी इसी तरह 6 अक्टूबर को ऐसा ही घटना पेश आया मुंबई से अमदाबाद जा रही ट्रेन, बटवा और मडी नगर इस्टेशन के पास पश्वों के जुंड से टकरा गई इस घटना में भी वंदे भारत एक्स्प्रेस का अगला हिस्सा तूट गया ठीक ऐसा ही ही कांड जो है 7 अक्टूबर को हुआ जब वडोधरा मंडल के आनंद के पास जो है वंदे भारत एक्स्प्रेस से एक गाय टकरा गई या फिर यह कहें कि गाय अपने रास्ते पर चल रही थी मोदी जी ने उनी रास्तों पर पट्री बिछा दी और जब ट्रेन चली तो वो गाय के रास्ते में आ गई और गाय ने जब टकर मार दिया तो सारा का सारा ब्लेम गाय पर ठोका जा रहा है लेकिन सवाल यह है कि गायों को छुट्टा छोड़ने की महीम तो सरकार नहीं चलाय था आज अगर किसी भी नेता के लोग अगर सड़कास्ते का शिकार हो रहे हैं तो उसके लिए छुट्टा जानवरों को नहीं सरकार की नीतियों को दोश देना चाहिए यह जो अब जनता के उपर भारी पड़ रहा है ऐसी तकलीफ तब होती है जब बड़े-बड़े नेताओं के अपने लोग सड़कास्ते का शिकार होते हैं बड़े-बड़े नेताओं के अपने लोग जब परलोग सिधार जाते हैं तब उनको ऐसास होना चाहिए कि आखिर आम जनता का क्या हाल होगा फिलाहाल छुट्टा जानवरों के वज़से देश के किसान परिशान हैं खास कर बीजेपी साशत राच्चों में और इसके साथ यह आप यह भी बता दे कि वंदे भारत ट्रेन में क्या-क्या डैमेज हुआ है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस तरह की घटनाओं के बारे में भारती यह रेल क्या कहती है रेल मंतराला या रेल भी भाग क्या कहता है उसको जरा गौर से सुन लीजिए आस तक के मताबिक वंदे भारत के नोस कोन को इस तरह से डिजाइन किया गया है ताकि यह टककर के बार भी ट्रेन और उसमें बैठे यात्रियों को नुकसान ना पहुँचे यानि आप सोच लीजिए रेलवे सफाई दे रहा है कि 75 साल में अब तक उसने ये कही कामियावी पाई है कि चलती ट्रेन के सामने अगर कोई जानवर आ जाए तो हमारे किसी भी यात्रियों कोई नुकसान नहीं होगा मुझे नहीं मालूम कि आजाद भारत में से कोई घटना घटी हो जब कोई एक गाय भायंस या कोई जानवरों का दूसरा जुन्ड आ गया हो और कोई यात्री ट्रेन में बैठा हो और वो जखमी हो गया हो घायल हो अलाकि अब ये देखने में ज़रूर आ रहा है कि सरकार य कि जादातर प्रीमियन ट्रेनों के फ्रंट का हिस्सा कौन शेप का रखा गया है ये हिस्सा मजबूत फाइबर आप्टिक का होता है इसमें किसी तरह की टक्कर के बाद सिर्फ आगे के कौन शेप हिस्से को नुक्सान पहुंच जता है गारी के अन्य हिस्से चेचिस और एं पता नहीं रेलवे को इससे कितना नुक्सान हुआ होगा कितना फायदा लेकिन सियासी गलियारों में वंदे भारत ट्रेन को पांचमी बार जिस तरीके से गाय के आगे कमजोर पाया गया उसकी चर्चा बहुत जोरोशोर से हो रही है अब राजिस्थान वीट कॉंगरेस को ही देख लिजी जिसने ट्विटर पर गजब कतंज कसा और लिखा वंदे भारत ट्रेन कमजोर नहीं है गाय जादा मजबूत हो गई है वंदे भारत एक्सप्रस पांचमी बार हाथसे का शिकार गुजरात के वलसाड में ट्रैक पर गाय से टकराई वहीं सुरेंदर राजपू लिखते हैं कि मोदी जी आज भी वंदे भारत ट्रेन को गाय ने घायल कर दिया वंदे भारत एक्सप्रस पांचमी बार हाथसे का शिकार गुजरात के वलसाड में ट्रैक पर गाय से टकराई वहीं दोसरी तरप एक और चीज़ गौर कर लें सलेंदर चत्रुवेदी लिखत क्या वंदे भारत एक्सप्रस ट्रेन हरबड़ी में तयार की गई रोजाना इन हाथसों की वज़ा क्या है यह बहुत बड़ा सवाल ख़़ा किया जा रहा है एक खास तोर से विपक्षी दल कॉंग्रेस की तरफ से अब देखिए तानिया यादव क्या लिखती है ट्वारी क सुरक्षा से पहले तो ट्रेन की सुरक्षा का ध्यान रखना पड़ेगा ट्रेन को अपना भीमा करवा लेना चाहिए हाए आज ऐसी नोबत आ गई है कि पब्लिक ट्विटर पर कह रही है कि सरकार का तो कोई भरोसा नहीं है वो हमारी आपकी सुरक्षा क्या करेगी उससे ब गवू माता वंदे भारत एक्स्प्रस से नाराज काहें हैं लगता है निंबू मिर्ची नहीं टांगा ठख्या यह तंज कसा जा रहा हैं वंदे भारत एक्स्प्रस चे इस तरह से हालात को देखते हुए कि अब उसे कोई भी जानवार आता है या गवण्स आता है और दो- कोई अपने ट्रेनों को टॉनिक ओनिक देते हैं क्या आखिए ट्रेन इतनी कमजोर क्यों हो गई कहीं वो टॉनिक गाय ने तो नहीं पीली कहीं वो मजबूती गाय को तो नहीं हो गई फिलहाल क्या कहेंगे इस वीडियो को बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडि इग नोडिफिकेशन आपको फोरण ही मिल जाए फिर निलते हैं किसी और वीडियो में एक नई ख़वर के साथ शम्स तबरेश को दीजे जाज़त जैहंद तो देख लिया आपने हमारे इस वीडियो को हमें उमीद है कि आपने हमारे वीडियो को लाइक किया होगा और दूसरों को भी शेयर किया होगा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल टाइमस मेल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें